लहसुन की कीमत इन दिनों आसमान छूने लगी है। लगातार नई फसल आने के बाद भी मध्य प्रदेश में लहसुन 400 से पार है। यह कीमत थोक में भले ही कम हो, लेकिन चिल्हर में बेहद ज्यादा है। आपको बताते हैं लहसुन की बड़ी कीमत की वजह। पिछले साल जनवरी 2023 के दौरान खेरची मंडियों में लहसुन महज 25 से 50 रुपए प्रति किलो के भाव पर बिक रहा था। थोक मंडी में यह भाव 10 से 15 किलो रुपए था, जबकि इस साल दाम 400 से 500 रुपए किलो है। ऐसा क्यों हुआ? इस पर उज्जैन थोक मंडी के व्यापारियों ने कहा है कि पिछले वर्ष अधिक नुकसान होने के कारण कम किसानों ने खेती इतनी कम कर दी कि बाजार में लहसुन की समस्या खड़ी हो गई और दाम बढ़ गए हैं। दरअसल दो साल पहले 2022 में जब नए साल में लहसुन का फसल आई थी, तब इसकी कीमत देश की मंडियों में महज पाँच रुपये थी। रायपुर की मंडी में ही इसकी कीमत थोक में नौ से दस रुपये थी। चिल्हर में इसकी कीमत तीस रुपये किलो रही। किसानों को इतनी कम कीमत के कारण भारी नुकसान का सामना करना पड़ा। ऐसे में किसानों से भी ठान लिया कि अब घाटे का सौदा मंजूर नहीं होगा और मप्र और राजस्थान के हजारों किसानों ने लहसुन की खेती से तौबा कर ली। ऐसे में लहसुन का उत्पादन पिछले दो साल से कम होने के कारण पिछले साल से इसकी कीमत आसमान पर जा रही है। किसानों के अनुसार सबसे अधिक लहसुन मध्य प्रदेश में मालवा संभाग में ही पैदा की जाती है। अधिक नुकसान होने के कारण रकबा एक ही साल में 10 फीसदी कम हो गया है, जबकि उत्पादन में 8 फीसदी से ज्यादा की गिरावट दर्ज की गई है, जिसका असर बाजार पर दिखाई दे रहा है। कम दाम की वजह से किसानों को लाखों रुपए का घाटा हुआ था। इस साल किसानों ने लहसुन के स्थान पर दूसरी फसल खेतों में लगाई। जानकारों के मुताबिक साल 2021 से 22 में देश भर में चार लाख इकतीस हजार हेक्टेयर में लहसुन की खेती हुई थी, जो 2022 से 23 में घटकर मात्र तीन लाख छियासी हजार हेक्टेयर हो गई, यानी एक ही साल में रकबा पैंतालीस हजार हेक्टेयर घट गया। रकबा कम होने के कारण उत्पादन भी प्रभावित हुआ। 2021 से 22 के दौरान देश भर में पैंतीस लाख तेईस हजार मीट्रिक टन लहसुन का उत्पादन हुआ था, जबकि 2022 से 23 में यह घटकर बत्तीस लाख तैंतीस हजार मीट्रिक टन ही रह गया है। बता दें कि बाजार में लहसुन की नई फसल पिछले कई दिनों पहले ही आ गई है। पिछले हफ्ते ही थोक में इसकी कीमत 340 रुपये थी, जिसके बाद लहसुन तेजी से गिरा और उसकी कीमत 170 से 240 तक पहुंच गई। थोक के बाजार में तेजी से लहसुन के दाम तो गिरे, लेकिन चिल्हर में अभी भी खेल जारी है। चिल्हर में लहसुन का दाम अभी भी 400 रुपये किलो बना हुआ है। यह लोग उत्पादों में कमी बताते हुए दाम कम नहीं कर रहे हैं। थोक और चिल्हर में लहसुन की कीमत पर बड़ा अंतर होने को लेकर छत्तीसगढ़ के सब्जी व्यापारी संघ के अध्यक्ष ने कहा है कि यह पहली बार होगा कि नई फसल आने के बाद कीमत 300 रुपये से पार है।
लेकिन छोटे व्यापारियों को समझने की जरूरत है, जो लहसुन 170 से 240 थोक में है, वह चिल्हर में इतना दाम नहीं होना चाहिए। अध्यक्ष ने कहा कि बहुत जल्द ही आने वाले समय में कीमत में कमी आएगी। वही राजधानी के दूसरे कारोबारियों की माने तो जब जब नई फसल आती है तो लहसुन की कीमत थोक में 60 से 70 रुपए और चिल्हर में 100 रुपए किलो होती थी। जब सप्लाई कम होती है तो धीरे धीरे कीमत में उछाल देखने को मिलता है। नई फसल के साथ ही कारोबारियों को दाम कम होने की काफी उम्मीद थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उनका कहना है कि रायपुर में थोक की कीमत कम नहीं है, इसलिए चिल्हर के दाम कम नहीं हुए हैं। रिपोर्ट में एसोसिएशन के प्रेसिडेंट कमल डे के हवाले से बताया गया है कि production घटने के कारण इस साल कीमतों में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। कोलकाता के बाजारों में अधिकांश आपूर्ति बंगाल के बाहर से आती है और इसका स्रोत नासिक है। न केवल कोलकाता बल्कि गुजरात के अहमदाबाद में भी लहसुन 400 से 450 रुपए प्रति किलोग्राम बिक रहा है। इसके अलावा दिल्ली, यूपी, गुजरात और हिमाचल प्रदेश में लहसुन के दाम लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। Bureau report, market times TV.